नमस्कार मैं हूँ आरेन और आप हैं समय आरेन 45 एजुकेशन पर आज मैं बात करने वाला हूँ एक अमेजिंग मल्टिप्लिकेशन के बारे में 98, 982, 196, 983, 983, अरे कहना क्या चाहते हो शोरी ये तो टेबल है, अाज मैं बात करने बाला हूँ 9 से रेलिटेट मल्टिप्लिकेशन के बारे में मल्टिप्लिकेशन रेलेटेट टू 9, जैसे 9 मल्टीकेशन 9, ठीगे, 9 मल्टिकेशन 9 कतना होता है आपका, 81, ठीके, हुआ है अगर चार बार नों है चार बार नों से गुड़ा करें इसका क्या होगा इसका होगा this यह भी आसान है बट चल्कुलेटर से तो आज मैं आपनों को एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसे आप लोग इन सब का मुल्टिक्लिकेशन चल्कुलेटर से भी फास कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को अगर आप लोग वीडियो अच्छी लगे तो देखें जैसे पहला है 9 x 9 इसका क्या हो जाएगा 9 81 हो गया यह तो आसान है जैसे दूसरा है 99 x 99 अब इसका क्या होगा ध्यान से देखेगा अब यह 99 है 99 से 1 कम क्या होता है 98 अब यह 2 अंक का गुड़ा है ठीक है तो 2 अंकों में आपनोंके लिखना है एक जैसे 1 लिखा मैंने इसके आगे 0 लिख दीजे तो यह हो गया आपका 2 अंकों में एक यहाँ पे 0 एक लिख दीजे यह भी हो जायेगा जैसे तीसरा देखिए 999 तीन बार 9 है उसका गुड़ एक आगे लिख दिना है ये भी हो जाएगा जैसे 9999 तो सबसे पहले इससे एक कम लिख दीजे 9998 आप चारंग का गुड़ा है तो चारंगों में एक लिख दीजी ठीक है ये भी हो जायगा जैसे इससे भी बढ़ा देखे जैसे च्छ बार है यहां पे भी च्छ बार 9 है ठीक है सबसे पहले इससे कम लिखना है एक कम तो 9 9 9 लाश में आप लिख देंगे 8 आप 6 अंक का गुड़ा है ठीक है तो 6 अंकों में 1 लिखेंगे 1 2 3 4 5 1 ठीक है इसी को आगे लिख देना है ठीक है यह आपका हो जाएगा इसका गु कुछ करते हैं तो इन सबका गुड़ा आप सबसे सब्सक्राश्पिर कर सकते हैं all right तो ने सब्सक्राइगे जों से सब्सक्रायर तो लेंगे मिलेंगे नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद